नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप लोगों के सामने फिर से हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि फ्रेंड्स, अगर आपके बिजनेस से कोई सेल होता है तो उस सेल का जो रिटर्न है आप GSTR 1 में फाइल करते हैं, ठीक है। बट आप जो परचेस करते हैं तो उस परचेस रिपोर्ट का जो है आप कहाँ पे इनपुट लेंगे GSTR 3B में, इसको हम लोग इस वीडियो में पूरा ध्यान से देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस मत कीजिएगा, यानी कि फ्रेंड्स आप स्किप करके वीडियो मत देखिएगा, आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। इस वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़ सीखने को मिलेंगे। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको GST पोर्टल में लॉग इन कर लेना है अपने यूजर आईडी और पासवर्ड के थ्रू। आप देख रहे हैं मैंने इसमें लॉग इन कर लिया। तो यहाँ पे अक्टूबर मंथ में बहुत सारे परचेस था, तो मैं Purchase bill का ITC Claim कैसे लूँगा, सेम वही चीज़ मैं दिखाने वाला हूँ। देखिए, जब आप कोई भी अपने बिजनेस से सेल करते हैं तो उस सेल इनवॉइस का जो रिटर्न है आप GSTR 1 में दिखाते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे जो परचेस करते हैं उसका जो ITC इनपुट लेंगे उसका रिटर्न जो है हम लोग 3B में फाइल करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग 3B में दिखाने वाला हूँ कि 3B में आप ITC Claim कैसे ले सकते हैं। देखिए, रिटर्न फाइल करने के लिए आपको यहाँ पे रिटर्न डैशबोर्ड है, आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे जो है आपको पीरियड सेलेक्ट करना पड़ेगा। मैं अक्टूबर सेलेक्ट कर लेता हूँ और सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं मंथली रिटर्न GSTR 3B का जो ड्यू डेट है कितना है, 20 नवंबर 2022 है। तो ये लास्ट डेट है। अगर इस डेट से अगर आप एक भी दिन लेट करते हैं तो फ्रेंड्स आपका फाइन जो है नेक्स्ट मंथ के रिटर्न में जो है आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो आज 18 नवंबर 2022 है, तो आज के दिन मैं फाइल करूँगा। देखिए, 3B फाइल करने से पहले सबसे पहले आपको 2A चेक करना पड़ेगा। 2A क्या शो करता है, 2A जो है आपका यहाँ पे परचेस रिपोर्ट शो करता है, ठीक है। और जो 2B है आपको कितना इनपुट मिल सकता है वो आपका इसमें शो करेगा। तो देखिए, जो 2A में शो करेगा सेम वो आपका 2B में शो करेगा, ये मैंडेटरी नहीं है। क्यों यहाँ पे? क्योंकि बहुत सारे लोग जो है अपना रिटर्न लेट से भी फाइल करते हैं तो उसका रिपोर्ट भी जो है आपका 2A में शो करेगा। बट जो विद इन द टाइम लिमिट जो अपना रिटर्न GSTR 1 फाइल कर देते हैं तो उतना का ही जो है आपको इनपुट मिल पाएगा, तो वो जो है आपको GSTR 2B में देखने को मिलेगा। 2B है, 2B में क्लिक करूँगा और यहाँ पे देख रहे हैं ITC, यहाँ पे जो आपका लिखा हुआ है रजिस्टर्ड पर्सन का, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे बी टू बी इनवॉइस मेरा सारे इस पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे देख रहे हैं 3 Purchase bill शो कर रहा है, तो यानी कि इसी 3 बिल का जो है मुझे ITC Claim मिल पाएगा। तो यहाँ पे टोटल इनवॉइस वैल्यू जो है यहाँ पे देख रहे हैं कितना लिखा हुआ 35,999। तो यहाँ पे जो भी आपको ऑफलाइन बिल मिला होगा तो उस बिल से जो है आपको मिलाना भी पड़ेगा। बिल संख्या आप देख लेंगे यहाँ पे, यानी कि इनवॉइस नंबर 279 2223 है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख रहे हैं जो टोटल इनवॉइस है 279 और 22 इनवॉइस नंबर का 33,800 है। तो यहाँ पे देख रहे हैं 33,800 नहीं है, 35,999 है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे क्लाइंट के साथ में थोड़ा गलत किया, जो भी सेलर था उसने क्या किया, कम का GST बिल दे दिया और यहाँ पे ऑनलाइन में कुछ अलग ही बिल यहाँ पे चढ़ा दिया। मैंने कल ही अपने क्लाइंट को बोला कि सर आप पहले सेलर से अपने बिल को रेक्टिफाई कीजिए, इसके बाद ही मैं रिटर्न फाइल करूँगा। तो कल शाम को जो है उन्होंने अपना बिल रेक्टिफाई किया है अपने सेलर से और उसने मुझे दोबारा सेंड किया है। मैं उस बिल को भी आपको दिखाना चाहता हूँ।
जो रेक्टिफिकेशन बिल मेरे पास में आया है, ठीक है ना। जस्ट मिनट, ये डाउनलोड हो गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो बिल है टू सेवन नाइन बाईस तेईस का, यहाँ पे उसको करेक्शन करके बिल यहाँ पे दिया गया पैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, ठीक है। तो यहाँ पे उसको करेक्ट बिल मिल गया है। तो यहाँ पे मैं इसी तीन बिल का मुझे ITC Claim लेना है। तो यहाँ पे अब मैं बैक टू समरी करूँगा और यहाँ पे आपको टोटल मिला लेना कितना है, सी जी एस टी कितना है four eight eight one point two one है, तो ये आपका एस जी एस टी भी सेम है और यहाँ पे एक सौ छः रुपये इकसठ पैसा है, यानी कि आई जी एस टी। तो इतना आपको टेबल नंबर 4.1 में आपको शो करना चाहिए। तो चलिए यहाँ से बैक टू डैशबोर्ड पे जाते हैं और यहाँ पे अपना पीरियड आप सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे। यहाँ पे थ्री बी है तो यहाँ पे रिपेयर ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। आप ऑफलाइन भी फाइल कर सकते हैं अगर नंबर ऑफ Purchase bill ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट यहाँ पे मेरा सजेशन है कि आप ऑनलाइन ही फाइल कीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पूछा जाएगा क्या आप नील रिटर्न फाइल करना चाहते हैं, तो यहाँ पे नो करना है क्योंकि आपका यहाँ परचेस रिपोर्ट है, है ना। नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पे देख रहे हैं जनरेटेड, जनरेटेड लिख रहा है, सभी यहाँ पे जो है आपका ग्रीन सिग्नल दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोज करना है। यहाँ पे अब आपको क्या करना है, आपको सिंपल टेबल नंबर 4 पे आना है एलिजिबल ITC में, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और आपको वहाँ पे बी टू बी इनवॉइस में जो भी ITC Claim में शो कर रहा था आपको यहाँ पे देखना है। देखिए आई जी एस टी कितना शो कर रहा है 106.61, जो कि आई जी एस टी में शो कर रहा था, ठीक है। और यहाँ पे सी जी एस टी में 4881.21 और एस जी एस टी में भी आपका 488121 शो कर रहा है। क्लियर यहाँ तक? तो फ्रेंड्स इतना ही अमाउंट जो है आपको टोटल ITC Claim में यहाँ पे मिलने वाला है। तो अगर आपको ये ITC Claim लग रहा है कि सही है तभी जो है आप यहाँ पे कंफर्म करें, अगर लग रहा है कुछ गलत है तो आप इसको यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है। बट ये मेरा सही है तो मैं कुछ यहाँ पे चेंजेस नहीं करूँगा, कंफर्म करूँगा यहाँ पे। और यहाँ पे कंफर्म करने के बाद जो है आपको नीचे आना है और save G S T R three B है, आपको सिंपल इसी पे क्लिक कर देना है। सेव रिक्वेस्ट रिसीव बता रहा है। तो यहाँ पे अब जो है आपको रिफ्रेश का बटन क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। यहाँ आप देख रहे हैं प्रोसीड टू पेमेंट आपका हाईलाइट हो गया, अब आपको क्लिक करना है और यहाँ पे टोटल आई जी एस टी और यहाँ पे एस जी एस टी और सी जी एस टी कितना अमाउंट है यहाँ पे टोटल शो करेगा और टोटल आपका कितना ITC Claim लिए हैं अभी तक वो आपका यहाँ पे टोटल शो करने वाला है, यानी कि एक लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपया अभी टोटल ITC Claim मेरे क्लाइंट के अकाउंट में है, ठीक है। यहाँ से आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे भी आपको स्क्रॉल राइट करना है और यहाँ पे आपको देख लेना सारा चीज़ जीरो जीरो है। Make payment post credit to ledger पे क्लिक करना है, यस करना है और ओके पे क्लिक करना है और नीचे आ जाएंगे प्रोसीड टू फाइल पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे कोई भी जी एस टी आर वन में लाइबिलिटी नहीं थी, यानी कोई भी सेल का बिल नहीं था, तो नील फाइल किया गया है जी एस टी आर वन, तो इसलिए यहाँ पे जो है किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं हुआ है। क्लियर। तो यहाँ पे अब जो है लास्ट स्टेप वेरिफिकेशन में आना है और यहाँ पे टिक आउट करेंगे। यहाँ पे ऑथराइज पर्सन का नेम सेलेक्ट करना है और यहाँ पे जो है आपको फाइल विथ किसके थ्रू करना चाहते हैं तो वो आप सेलेक्ट कीजिएगा। मैं ई वी सी के थ्रू करूँगा, इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन कोड बोलते हैं ई वी सी को, ठीक है। यहाँ पे ओ टी पी फिल करके जो है आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। ओ टी पी फिल करने के बाद जो है आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे वेरीफाई कीजिएगा देख रहे हैं यहाँ पे फाइलिंग सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपने G S T R three B का return filing कर लिया है और आपको ITC इनपुट भी जो है मिल चुका होगा। आपको ये चेक करना पड़ेगा डैशबोर्ड पे जाके।
तो यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर बैलेंस में जाके चेक करेंगे। देख रहे हैं यहाँ पे पहले जो बैलेंस था वो कम था मेरा यहाँ पे, बट यहाँ पे अभी इंक्लूड हो चुका है जो मेरा यहाँ पे ITC Claim आया है। तो यहाँ पे टोटल जो है मिला के एक लाख मैंने बताया था वो उतना अमाउंट जो है आपका होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेक भी कर लीजिए स्टेटस कि आपका GSTR 3B का स्टेटस क्या शो कर रहा है अभी यहाँ पे, है ना। अक्टूबर जाएंगे, सर्च करेंगे, देख रहे हैं यहाँ पे स्टेटस फाइल लिख रहा है। यानी फ्रेंड्स आप इस प्रकार से घर बैठे आप अपने GSTR 3B return को फाइल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने भी अपने बिजनेस में परचेस किया है और आप अपने Purchase bill का ITC Claim लेना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप इस प्रकार से GSTR 3B में रिटर्न अपना फाइल करके परचेस रिपोर्ट का ITC Claim ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए और वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और फ्रेंड बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।